क्या निर्मल पाठक अब दोबारा बक्सर लौटकर वापस आएगा? और अगर आएगा तो अपने भाई आतिश पाठक, अपने चाचा और नेताजी के गुस्से का किस प्रकार सामना करेगा? तो आज दोस्तों एंडिंग एक्सप्लेन करने वाला हूं sony liv की नई वेब सीरीज Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi। लेकिन हाँ, उससे पहले एक वार्निंग दे दूं कि अगर आपने अभी तक ये सीरीज नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले ये सीरीज देख लीजिए, क्योंकि इसमें ऐसी बातें होंगी जो सीरीज देखने से पहले आपका मज़ा खराब कर देगी। और हाँ, अगर आप मूवी और खासकर वेब सीरीज के शौकीन हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आखिरी एपिसोड में हमें दिखाया जाता है दोस्तों कि निर्मल और आतिश की खटपट बहुत बढ़ जाती है और दोनों के बीच अनबन इतनी हो जाती है कि आतिश अपनी बुलेट बाइक रीना के घर जाने के लिए निर्मल को नहीं देता। और जब निर्मल यहाँ पे नेताजी के घर पहुंचता है तो उसे मिलने नहीं दिया जाता रीना से, और इसी समय वो लौट आता है। और अगले दिन दिखाया जाता है कि शादी की तैयारियां चल रही होती है, लेकिन जब ही लिबलिबिया का कॉल आता है किस पे, निर्मल पाठक पे। जी हाँ, निर्मल पाठक पे लिबलिबिया का कॉल आता है कि यहाँ पे भाभी यानी रीना बक्सर जिले से भाग रही हैं और वो रीना को स्टेशन पर देखा है और वहां से बिल्कुल माहौल बदल जाता है। निर्मल पाठक किसी को बिना बताए स्टेशन पहुंच जाते हैं और रीना से बात करने की कोशिश करते हैं कि वो ऐसा ना करे। तो रीना रिप्लाई करते हुए बोलती है कि मैंने सारी बात पापा को बताई थी, लेकिन वो फिर भी नहीं माने और उनकी मर्जी के खिलाफ ये शादी कर रहे हैं। और इसी बीच नेताजी के लोग वहां पहुंच जाते हैं और इसी बीच ट्रेन खुल जाती है। तो लोगों को लगता है ये गलत फहमी हो जाती है कि निर्मल पाठक और रीना साथ में भाग गए हैं। जी हाँ, ये गलत फहमी लोगों के दिमाग में घर कर जाती है और यही बात फैल जाती है। आतिश इधर काफ़ी गुस्से में रहता है क्योंकि उसकी शादी टूट जाती है, उसकी बीवी रीना को लेकर निर्मल पाठक भाग जाता है और तभी इधर उसके चाचा जी उसकी माँ को भगाते हुए नजर आते हैं। और अंत में एक कॉल आता है निर्मल पाठक को और वो कॉल होता है उसकी माँ का और वो उससे कहते हुए नजर आती है कि मैंने सामान बांध लिया है, मुझे लेने नहीं आओगे। तो अब यहाँ पे सीरीज खत्म हो जाती है। तो बता दूं कि क्या निर्मल पाठक वापस बक्सर आने वाला है? तो बता दूं जी हाँ। क्यों? क्योंकि इस सीरीज का सबसे जो मेन आधार जो डायलॉग है, निर्मल पाठक की माँ जब अपने बेटे से कहती हैं,
छोड़ के गईल आसान होला, रुक कर बदलल मुश्किल।
यानी अब यहाँ से कंफर्म होगा कि निर्मल पाठक की दोबारा वापसी होगी बक्सर में, लेकिन उसका सामना करने के लिए तैयार होंगे आतिश, उसके चाचा और नेताजी का गुस्सा। तो बता दूं वो पुलिस के साथ वापस लौटेगा और ऐसा माना जा रहा है कि शायद वो अपने दोस्त विक्रम वाजपेयी जो कि बड़ा नेता था उसी के साथ बक्सर में लौटे ताकि कोई उसका कुछ ना कर सके। और लौटकर वो ले जाने की कोशिश करेगा अपनी माँ को और रीना को यहाँ आतिश को सौंप देगा। लेकिन ट्विस्ट जब ही आएगा दोस्तों, क्योंकि अब वो बक्सर से शायद बाहर नहीं जाने वाला है, जो हमें सीरीज में आगे दिखाया जाएगा। और बक्सर में रहकर ही जो उसकी माँ कहती है कि बेटा,
छोड़ के गईल आसान होला, रुक कर बदलल मुश्किल।
और इसी बात को वो सिद्ध करते हुए यहाँ पे गांव में रहकर उन सभी कुरीतियों को, उन सभी अंधविश्वासों को यहाँ पे सुधारने की कोशिश करेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि उसका दोस्त जो विक्रम वाजपेयी था उसकी मदद से उसे वहाँ के एमएलए की टिकट भी मिल जाए और वो चुनाव लड़े और शायद चुनाव जीत भी जाए आतिश जो उसके साथ मिल जाएगा, ऐसा हो सकता है। और चाचा और नेताजी एक साथ और आतिश और निर्मल एक साथ लड़ते हुए नजर आएंगे। क्यों? क्योंकि निर्मल तो आतिश से कभी गुस्सा था ही नहीं और आतिश के साथ वो कुछ वार्तालाप करके कुछ उसको मनाते हुए नजर आएगा और यहाँ पे दोनों साथ हो जाएंगे और नेताजी और उसके चाचा दूसरे तरफ होते हुए नजर आएंगे। तो जो सीरीज का नाम है Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi, और यहाँ पे दोबारा Nirmal Pathak Ki Ghar Wapsi होती हुई नजर आएगी और वहीं से कहानी आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। रीना और आतिश दोनों एक साथ शादी कर लेंगे, जो कि निर्मल उनकी मदद करेगा शादी करवाने में। और निर्मल और जो बंगाली टीचर है, स्कूल के टीचर, उनकी प्यार कहानी आगे बढ़ती हुई नजर आएगी कहानी में। बहुत लोग ये भी पूछ रहे थे क्या सीजन 2 सच में आएगा, तो भाई मैं ये सब जो कहानी बता रहा हूँ ये सीजन 2 में ही हमें देखने को मिलेगी। तो कंफर्म है कि सीजन 2 जरूर आएगा, अभी इस पर कोई कंफर्मेशन नहीं मिली है। लेकिन जिस क्लिफ हैंगर के साथ सीजन 1 की समाप्ति हुई है, जिस पॉइंट पर ले जाकर सीजन 1 को समाप्त किया गया है, तो जी हाँ, मेकर ज़रूर चाह रहे हैं कि इसका सीजन 2 ज़रूर लाया जाए और ये निर्धारित करेगा सीजन 1 के परफॉर्मेंस पे, यानी इसके व्यूअरशिप पे। तो मुझे जहाँ तक उम्मीद है दोस्तों, धीरे-धीरे ही सही, जहाँ तक लोगों तक ये सीरीज़ पहुँच रही है, लोग इसे देख रहे हैं और लोगों से बता रहे हैं, तो सीजन 1 तो हिट होने वाला है और इसी के आधार पर सीजन 2 की घोषणा जल्द ही की जाएगी और जैसे ही की जाएगी सीजन 2 की, उसके बाद सीजन 2 जरूर आएगा।